आप सभी का स्वागत है रविजोन बिजनिस आइडिया में तो साथियों आज आए हैं हम हरियोम मार्वल मूर्ती आर्ट पर जहां देखेंगे हम एक से एक सुन्दर और नायाब देवी देवता और प्रभू की मूर्ती और बहुत से इस्टेचू तो चलिए देखते हैं नई वीडियो जल्दी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को ज़रूर तबाएं भाई जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे रवी जोन बिजनिस आइडिया में सामने से जो सस्क्राइबर विवर्स हमें और आपको देख रहे हैं पहले तो उन्हें अपना और अपनी फर्म का परिचे दें मेरा नाम राहूल है हमारा मारवल मूर्ती का काम है हर यों मारवल मूर्ती के नाम से अपनी सौप है जी तो राहूल जी जैसे कि आपने कहा मारवल मूर्ती का काम है तो क्या इस मारवल में डिफरेंट डिफरेंट पत्थर होते हैं अलग-अलग क्वालिटी के पत्थर होते हैं कैसी कैसे पत्रों की मूर्थिया बनती है आपके हां है क्वाल्थी जैसे जिरी का है मकराने का है एक व्यतक नाम है जो बाहर से export होके आता है अच्छा हमारे इंडिया का नहий है वो बाहर से आता है जिरी है वह उसका कोश्ट भी बहुत ज्यादा है कि उसके पत्थर पत्थर को पत्थर है मुर्ति के पत्थर यह हैं अब मलत्यकिक कि उसनेये चरह हमारे विवक्र को आप उनका आउन मुर्थी पत्थर पर जो भी ढाचा दे Babi विद्या की देवी हैं और हमारे हिंदु धर्म में बड़ी ही मानिता है सुरत्तिती जी की और जितने भी सिक्षन या सिक्षा से संबंदित लोगें वो इन्हें बहुत ही जादे मानते हैं एनकी हाइट 4 फित है, पथर नॉर्मल है, लेकिन जिस कारीगर ने बनाया है, पथर का कुछ भी नहीं हो, कारीगर के उपर, क्ए उसको किस प्रिकार काई धाचा देता है, वही मूर्ती 50 की भी हो जाती है 50,000 की लाग की भी हो जाती है उसे कम भी हो जाता है पत्थर की क्वालिटी प्लस जो है कारीगर के हातों का जादू उसके उपर डिपेंड करता है और इससे आगे अब देखो लचमी जी की ये भी 4 फिट है ये बिहार के लिए मूर्तियां जा अच्छा ये जो हमारी लक्षमी माता है धनकी देवी है उनकी मूर्ति है और उससे आगे गनपती जी की मूर्ति है ये भी 4 फिट में अधिकतर ये मूर्ति है जो बैठी हुई बनती है कमल पे लेकिन उन्होंने बोला कि थोड़ा मूर्ति को खड़े में सारी मूर्तियां है तो ये भी खड़े में बनाई हुई है अच्छा ये टोटल ये जो मूर्तियां यहां पे लगी हुई है सब ये पहले से ओर्डर किया है और ये जो आगया हम देख रहे हैं ये स्याम कार्तिक अच्छा ये स्याम कार्तिक जी की मूर्ति है ये भी खड़े में ही बनी हुई है हाँ यही वह वह गया, ना कि यह गनेश जी के भाई हैं वो कार्थिके हैं, जो मोर पे विराजमान रहते थे वह हैं यह, मोर की मुर्थी मुर्थी पे कलर की सेफटी के लिए लेमिनेट करते हैं मूर्टे को चाहे पानी डालो old very violent को कब hop लिए सेफटी भी होता है और मूर्थि पो उस्ते वो वह चमक है मतलब उसकी बरकरार रहती है 앞 माताजी के सेफटी के लिए मूर्टि करते हैं मूर्थि देखो मूर्थि को lawsuit किया हुआई best face पे चमाक से जो जो चमक आती है और कलर भी एकदम सेफटी से रहता है माता जी की मूरती है सेर का डिजाइन देखो पूरा एकदम हाँ एकदम ऐसे लगता है कि बस अभी बोल पड़ेंगी कुछ कहने लगेंगी माता रानी बहुत ही सुन्दर और बहुत ही अच्छी लग रही है चमक उनके च वीडियो से और उसे ये मूर्थी अपने हां मंहानी है और वो बहुत दूर के कस्टोमर है अगर राहहूल जी कोई कि हूंची खुछ को मंहा अविषी का टूटना फूटना तो बहुत ही कम होता है इसा भी लहीं है और हातों के परिस्रम से और दिमाग से बनाया है तो हम उसे बहुती से ले जाएंगे और कुछ ना करें तो ऐसा तो नहीं है कि हमने कुछ ऐसा गलत काम नहीं किया है तो हमारे बाबा हनुमान है यह हमें ऐसा बोच डालेंगे कि हमारी मूर्ती तोड़ देंगे या कुछ होग तो वो अच्छे से से ले जाया जाता है पेकिंग अच्छे से की जाती है जिससे की मूर्ति तो हमारा भी नुकसान होता है सामने वाले को भी टाइम भी खराब होता है उसको भी दिक्कते आती है तो राउल जी जैसे के ये बजरंग बली जी की मूर्ति है पवन पुत्र की मू यह लाल पत्थर में भी लगते हैं जिन पर चोला चड़ाते हैं इस पर चोला नहीं चड़ा सकते हो हाँ यह मतलब पूरे कप्ड़े वगरा यह ऐसे ही जो है पेंट से बने हुए है कुलमला के यह है राओ जी कि मतलब बनाने वाले ने अपने हाथों की अपनी चैनी हतोड़े की कलाकारी को ऐसे निखा रहा है कि बस लगता है कि बस अब बोल जाएंगे कुछ मूर्थियां ऐसी होती है जिनको भेजने का ही मन नहीं करता है मूर्थियां इतनी सुन्दर बन जाती है बहुत ही अकरसक लगती है कि यह उता है कि प्रभू की जितनी मूर्थिया कोई भी चीज होगी आप कहीं पे खड़ा करो और वहीं से देखो तो यह लगेगा कि वह हमारी तरफ भी देख रहे हैं उनकी द्रश्टी चारों साइड होती है यह भी आँक के बनाने का एक जादू है कलाकार के अगर उधर पूरब में खड़े हैं तो वह लग रहा है कि हमारी तरफ इधर भी देख रहे हैं और हम देख रहे हैं यह बड़ा ही इंट्रेस्टिंग चीज है कि मुर्ति आप चाहिए कहीं खड़ी कर दो जी आपका कॉंटेक्ट अगर मुर्ति से अच्छा है आप पूछते ह तो वह आपको ऐसा लगेगा हां मुर्ति हमें ही देख रही है यह बनाने का अभी एक रामायन में कुछ लाइन है टूटी-पूटी इतना तो मुझे इंकान नहीं है के जाकी रही भावना जैसी प्रभ मूरत देखी तिन तैसी बतार जिसकी भावना जैसी होगी प्रभू चुल सिसी तरकार से देख थे बावना कर यह डरा अपने चाहिंगे हरियों कला मूर्ति चेंद्र के बारे मैं और मूतियों के बारे मैं सबसे ज़ान जो आदमी का जाता वो फेस पे जाता है यह जबूदद का यहाँ कर लो हम STA kal कि आपालने चाहना चाहती है मुर्ती को कवर करीद होकर होना चाह कि पथर खॉल्टी जो मैन है फेस अच्छा होना चाहिए कि मूर्ती लगए तो राहूल जी आपने ये हमें इतने देवी देवताओं और भगवान की मूर्ती के दर्सन कराए उसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद धन्यवाद साथ वेलकम साथ